राम राम किसान भायो मैं नितिन फिर से आज जिरूं आपके अपने चैनल नितिन देवल में किसान भायो आज हम बात करने वाले हैं बांसमत्री धान की तीन बहुती अच्छे किसमों के बारे में यदि इन में से किसी भी किस्म की आप बुआई करते हैं रुपाई करते हैं तो किसान भाई यो आप एक अच्छा उत्पादन निकालने में सक्चम हो पाएंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इन किसमों के साथ साथ कि ये किसमें आप किन छेत्रों में कर सकते हैं इनकी जो पकने की अफदी है वह कितनी है और इनका जो उत्पादन है वह कितना है और ये किन किन रोगों से अपने आपको बचा सकती है तो पूरी जानकारी किसान भाईयो आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ किर पे आप वीडियो को पूरा देखें तब ही आप एक सही और एक अच्छी जानकारी ले पाएंगे किसान भायो जितनी अच्छी किस्म का आप चेहन करेंगे उतना ही ज़्यादा उत्पादन किसान भायो आप धान की फसल से निकाल सकते हैं तो किसान भायो शुरू करते हैं आज का अपना टुपिक बास्मती धान की तीन उन्नत किस्मे कौन-कौन सी है किसान भायो इनके साथ साथ मैं आपको एक और धान की किस्म के बारे में बताऊंगो यानि कुल मिलाकर के आज मैं आपको चार किस्मों के बारे में बताने वाला हूँ तो किसान भायो पहली जो हमारी किस्म है वह है पूसा बास्मती 17-28 किसन भायों ये एक ऐसी वराइटी है जिसे आप पंजाब, हरियाना, उत्राखंड, पच्चिमी उत्रपिर्देश इन सभी राजियों में आप अच्छी तरीके से इनकी रुपाई कर सकते हैं और बहुत अच्छा उत्पादन आप यहां से निकाल सकते हैं किसन भायों ये पकने में लगबग 140 से ले करके 145 दिन का समय लेती है किसन भायों यदि इसके उत्पादन की बात मैं करूँ तो लगबग एक एकड़ के अंदर ये 20 से लेके 25 कृंटल तक एक ओसत पैदावार दे देती है किसन भायों ये किस्म जो लीफ ब्लाइट हमारा रो पूसा बास्मती 16, 37 किसन भायों ये जो हमारी किस्म है ये पंजाब, हरियाना, उत्राघंड, पच्चमि उत्तर पिर्देश, दिल्ली के लिए बहुती उप्युक्त हमारी ये अच्छी किस्म है यदि बात करने इसके पकने की तो किसन भायों ये 130 दिन के अंदर पक करके त आती है किसन भायों इसका ये उत्पादन की बात देखी जाए तो यह भी लगवग 20 से लेके 22 कुंडल पिर्ती एकड के हिसाब से अच्छा उत्पादन निकालने में सक्चम हो पाई है किसन भायों इस किस्म के अंदर जो है बिलाश्ट रोग इस किस्म के अंदर नहीं लग जहां पर भी हम धान की फसल की बुवाई करते हैं वह सभी राजियों में आप इसकी रोपाई कर सकते हैं इसकी बुवाई आप कर सकते हैं इसकी ज़दी में उत्पादन की किसन भाय io बात करूँ तो इसका उत्पादन लगवह 20 से लेके 22 कुंडल पिर्ती एकर तक कि सभी क किसान भाई निकाल पाते हैं यदि आप एक इस पर अच्छी निगरानी इसकी रखते हैं अच्छी देख रहें किसान भाई आप रखते हैं तो 20 से लेके 22 कुंटर पिरती एकर तक का उत्पादन आप इस किसम से निकाल सकते हैं किसान भाई यह किसम भी लगवा 140 से लेकर 145 द कालने में सक्षम हो पाएंगे किसान भायू अगली किस्म के बारे में चोथी किस्म के बारे में आपको बता रहा था वह हमारी चोथी किस्म है पूसा बास्मती पंद्रह जीरो नो इस किस्म के बारे में लगवग सभी किसान भाय जानते होंगे क्योंकि यह बहुत समय से किस्म चलिया रही है और बहुत ही अच्छी किस्म है किसान भाईयो इस किस्म के बारे में यदि में बात करूँ तो यह हर्याना, पंजाब, पश्ची में उत्तर प्रिदेश और बास्मती चावल जहां जहां पर उगाया जाते हैं वहां सभी जगों पर उन सभी एरियों में बास्मती पंद्रे जीरो नो को आप उगा सकते हैं यह बहुत ही अच्छी किस्म है और किसान भाईयो इसके दिए उत्तपादन की बात मैं करूँ तो इसका उत्तपादन भी लगवग 20 से लेके 25 कुंटल पिरती एकर तक इसका उत्तपादन किसान भाईयो आप निकाल सकते हैं किसान भाईयो यह वेराईटी की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह वेराईटी गिरती नहीं है गिरने में इस वेराइटी को काफी लंबा समय लगता है ये वेराइटी गिरती नहीं है और किसानवाई ये ज़रती भी नहीं है यानि कि इसके दाने अपने आप तूट तूट कर नीचे नहीं गिरते हैं काफी अच्छी वेराइटी किसानवाई ये है और किसानवाई ये किस इसका जो चावल होता है या खाने में भी बहुती स्वादिश्ट होता है तो किसान भाई इस तरह से मैंने आज आज आपको ये चार किस्मों के बारे में बताया है जो पूसा अबासमती की बहुती अच्छी चारो किस्मे हैं यदि इन किस्मों में से किसी भी एक किस्म का आप चैन करते हैं तो किसान भाइओ आप एक अच्छा उत्पान निकालने में सक्चम हो पाएंगे तो उम्मीद है किसान भाइओ आपको मेरी जानकारी का फिर पसंद आई होगी यदि इससे सम्मंदित कुछ और जानकारी आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं कोसिस करूँ आपको सही और एक अच्छा उनकाई देने की तो किसान भाइओ फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक के लिए राम राम जी